विद्ट के अगर आपने इंटरोर देख लिया होगा तो आपको पता होगा की जो है कितान Bundes वरज चेल विद्धी ने वाला हूँ इस वीडियो में आपको प्रॉवेट करने वाला हूं GTA San Andreas के लिए एक Direct X 2.0 चुकि आपके गेम को एक बहुत ही जादा रिलास्टिक लुक देने वाला है है चुके इन सी यहाँ पे आप पूरा गेम पर देख सकते हो बेसिकली आज तक के अभी तक के मैंने जितने भी एसे मोट्स दीए जिसमें कुछ शेडोज बताईए गाड़िस के रिफलेक्शन बताए और कुछ ऐसे ट्रीज एट किये हैं कुछ हैडलाइस एट किये हैं तो उन सभी का मिक्सप भी होने वाला है और इसके अंदर आपको कुछ ऐसे ग्राफिक्स भी एट करे गए जो की जो की आपकी गेम को एक अलग ही लुक देने वाले है साथ पर मैंने यहाँ पर एट किया है 4 के स्काइबॉक्स जिसकी वीडियो मैंने अल्रेड़ी बनाई हुई है और वो मैंने इस मोट्पेक के अंदर एट किया है और जिसके वज़े से ये जो mod pack है बहुत ही जादा amazing होने वारा आप सभी लोगों के लिए as you can see यहाँ पर आप shadows को देख सकते हो and skybox के नज़र डाल सकते हो and आप गाड़ी के reflection पर देख सकते हो कि कितने जादा awesome लग रही है कितने जादा HD लग रही है and यकीन मानों अगर आप इस्ट्रोल करके इसको खेलोगे तो आपका जो मज़ा है जीटे का experience हो पूरा change होने वाला है because यह बहुत ही जादा awesome mod है also इस mod pack के अंदर आपको कुछ ऐसी sports car भी मिलने वाली है जो कि आपके game को एक और अलग look देने वाली है आप या पे car spawn के जरीए नहीने cards लेकर के गुम सकते हो and missions कर सकते हो बिना किसी problem के बिना किसी crash के और सभी device में support होने वाला है कोई ऐसी problem नहीं होगी कि इस device में support नहीं करेगा इस android version में support नहीं करेगा तो मैं बता दूँ सबके अंदर ये work करने वाला है and मैं बता दूँ ये थोड़ा सा high end mode pack होने वाला है तो थोड़ा सा आपका device अच्छा होना चाहिए अगर आपका device अच्छा नहीं होता अगर आपका device की RAM कम होती है तो don't worry कोई भी चिंदा करने वाली बात नहीं है आप जो every settings को जो थोड़ा सा low कर सकते हो और फिर आप जो इस mod pack को जो install कर सकते हो आपको जो experience है वो मिलने वाला है बहुत हाई level कर ठीक है तो मैं पहले बता दूँ इस mod pack का full fun लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा आपने सेटिंग में जाकर के आपके जो shadows reflection की जो setting होगी इस सबको max कर देना advanced and max कर देना इससे होगा कि आपको जो full experience है of this mode वो मिलने वाला है ठीक है सबसे पहले installation के और चलते इस तोलेशन चोटा सब सबसे पहले सब्सक्राइब करें कोई भी इशू ना है लोगों को so let's go to the installation so guys सबसे पहले आपको file डाउनलोड करनी है gts.i.x2.0.zip 900MA के फाइल होगी इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाए का go and download right now उसके बाद में password पूचे का password आपको पता ही है by saffron small के अंदर यहाँ पे अच्छे से देख लेना हमारा सभी mode package जितने भी password होते है basically यह एक ही password होता है ठीक है तो इसको दालने के बाद में यहाँ पे ok कर दो so मैं इसको hold करके and यहाँ पे cut कर लेता हूँ उसके बाद मैं back जाता हूँ फिर आपको जाना android में data में उसके बाद जाने के बाद में आपे paste कर देना है that's it हो गया आपका installation और अब अपना game आप चलाते हूँ तो आप देखोगे तो आपका जो पूरा game है वो पूरा पूरा game जो है basically change हो जो का है कुछ ऐसी बहुत amazing आपको chloride script आपे मिलने वाली है जो कि आपके game को बहुत जादा look देने वाली है और पूरा game changing mode होने वाला ही है आप देख सकते हो कि अभी तक कि मैं जितने भी mode दिये सब mode को मैंने यहाँ पे mix up करके दिया है तो यह जो mode pack है basically I hope कि बहुत जादा पसंद आने वाला है आप सभी लोगों को ठीक है also आपने mode pack तो install कर लिया so एक और बात यार अगर आपका यह mode pack work करता है तो please मुझे support जरू करिए मुझे आगे के लिए जरू motivation दीजिए और वो कैसे होगा आप निजी चाके subscribe के button पे click करो bell notification को on करो इससे यह होगा कि मुझे आगे की वीडियो के लिए motivation मिलेगा आगे भी बहुत अच्छे चाहिए वीडियो दाने वाली बहुत अच्छे mode packs आने वाले हैं जीटी सेनरियास के तो चैनल के साथ connect रो चैनल को subscribe कर लो अगर आपने subscribe पे नहीं किया है तो subscribe कर लो bell notification को all पे कर दो अगर आपको कोई भी प्राब्लम आती है mode related या फिर कोई previous mode related या फिर अगर आपके कोई query होती है तो आप मुझे comment में बोल सकते हो comment में पूछ सकते हो comment कर सकते हो मैं आपको reply and tweet कर दूँगा ठीक है और अगर वहाँ पे आप नहीं पूछ रा चाते तो instagram पे आप पूछ सकते हो instagram का link मैंने description में दे रखा है बहाँ पे जाकर के आप मुझे follow कर सकते हो so guys आज की वीडियो में इतना है thank you so much for watching this video and bye I don't lie to these women if I want them then I tell them don't get fly for these women I was born with these propellers all my haters cannot be me so I